हमिरपुर जिला में कुछ दिनों से गाड़ियों के टायर चोरी करने वाला गिरोहू बड़ी शातिरता से टायर चुरा रहा है जिससे लोगों में देह्शत बनी हुई है चोर इतने शातिर है कि चंद मिन्टों में ही गाड़ियों के टायर को चुरा लेते हैं ऐसे ही घटना गत दिनों जाहू बजार में घटित हुई है जिसका पता CCTV फुटिज में चल रहा है S.P. अरजित सेन के अनुसार टायर चोरी करने वाले लोगों की गाड़ी को पकड़ लिया गया है और जल्द ही टायर चोरी करने वाले आरूपियों को भी पुलिस पकड़ लेगी हमिरपुर जिला के भोरंच के तहट जाहुक शेतर में चोरी की गई घटना सिसी टीवी कैमरा में कैद हो गए रात के समय दो चोर बाइक में बैच कर आए और सड़क किनारे खड़ी ट्राला जीप के टायर खोल कर ले गए दो मिनट की वीडियो में साफ दिख रहा है कि चोर बाइक पर आते हैं और चोरी को अंजाम दे डालते हैं ये वीडियो गत बुदवार रात का बताया जा रहा है मामले में स्थाने लोगों की शिकायत के बाद भूरें स्थाना पुलिस ने केस दर्च कर चानविन शुरू कर दी है जानकारी के मताबिक ये घटना चाहुक शेतर के सुलगवान की है देरात शातिर चोरों ने इस घटना को अंजाम दिया है जिससे इलाके में संसनी फैल गई है साने लोगों की माने तो इससे पहले भी टायर चोरी की घटना यहां पर सामने आ चुकी है लेकिन ताजा मामले में टायर चोरों की चोरी सीसी टीवी फुटेज में साफ दिख रही है अब लोगों ने जल्द से जल्द इस मामले में पुलिस से कार्रवाई की मांग उठाई है चानबिन करने के बार टायर चोरी में सनलिपत वाहन को पुलिस ने बरामत कर लिया है उन्होंने बताया कि पुलिस आरोपियों की तलाश कर रही है और जल्द ही आरोपि पुलिस की गिरफ्त में होंगे जब ये फोटेज देखी गई और हमारे वहाँ पे नंबर प्लेट कैमरा वगरा भी हैं जिन से इनको डीटेल पता चली उसके बाद हमने जो है मंडी एरिया के मंडी एरिया में इस चीज का इंक्वाइरी की इन्वेस्टिकेशन की तो वहाँ पे हमको एक गाड़ी मिली संदिक गाड़ी जो इस काम के लिए यूज हुई है और उसको हमने अपने कबजे में ले लिया है हलांकि जो व्यक्ति इस काम को कर रहे थे वो अभी तक पकड़े नहीं गया है पुलिस उसनको ढूंडने के पूरी कोशिश कर रही है मैं उभीद है कि जल्द ही हमको कुछ ना कुछ पॉजिटिव मिले गाइज लाइफ टाइम्स टीवी के लिए हम इरपूर से एस सिंग के रिपोर्ट लाइफ टाइम्स टीवी के फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा